नमस्कार, आप देख रहे हैं BOLE BHARAT, मैं हूं आपके साथ मुस्कान सिंह। आपको बता दें कि Bettiah के योगापट्टी प्रखंड के चौमुखा पंचायत जो है इस बार 26 जनवरी को चर्चा का केंद्र बना रहेगा। वहां के दो निवासी धीरज और नीरज दोनों भाई हैं। आपको बता दें कि धीरज को इस साल राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया जाएगा। इसके साथ साथ आपको बता दें कि जो धीरज है वो उन्होंने मगरमच्छ से लड़कर अपने भाई की जान बचाई है। इसके बाद हमारे देश के प्रधानमंत्री ने उनसे बातचीत की। उनसे बातचीत करने के दौरान उन्होंने धीरज से पूछा कि आप अपनी ज़िंदगी में क्या करना चाहते हैं, तो धीरज ने बोला, मैं एक फौजी बनकर अपने देश की रक्षा करना चाहता हूँ। जानिए क्या है पूरी खबर विस्तार से। Bettiah के योगापट्टी प्रखंड की चौमुखा पंचायत के वार्ड संख्या छः निवासी धीरज कुमार का गांव इस 26 जनवरी चर्चा का केंद्र रहेगा, क्योंकि धीरज को राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया जा रहा है। दरअसल 2 सितंबर को धीरज ने अपने साहस का परिचय देते हुए एक मगरमच्छ से लड़कर अपने छोटे भाई की जान बचाई थी। सोमवार को प्रधानमंत्री Narendra Modi ने धीरज से बातचीत की। इस दौरान धीरज ने बताया कि वह फौजी बनकर देश की सेवा करना चाहता है। पिछले साल 2 सितंबर को धीरज कुमार और उसका छोटा भाई नीरज कुमार भैंस चराने के लिए दियाड़े में गए थे। इसी दौरान गंडक नदी के एक सोती में दोनों भाई भैंस को नहलाने लगे। इसी बीच छोटे भाई नीरज पर मगरमच्छ ने हमला बोल दिया। नीरज पर हमला देखते ही धीरज मगरमच्छ से जा भिड़ा। भैंस चराने के लिए साथ में ले गए डंडे से वार करता रहा। इसके बाद मगरमच्छ को हराकर धीरज ने अपने छोटे भाई नीरज की जान बचा ली। हालांकि इस दौरान दोनों भाई गंभीर रूप से घायल भी पाए गए। उनका जीएमसीएच Bettiah में सात दिनों तक इलाज भी चला। इसी के साथ आपको बता दें कि धीरज के पिता राजबली यादव खेतीबाड़ी का काम करते हैं, वहीं मां घर के कामों के बाद पिता के काम में भी हाथ बटाती है। दोनों बच्चे धीरज और नीरज ग्रामीण स्कूल में पढ़ाई के साथ साथ पिता के काम में भी हाथ बटाते हैं। आपको बता दें, धीरज कुमार से PM मोदी ने कहा है कि आपके साथ जो घटना घटी उसका कैसे सामना किया। धीरज कुमार ने कहा, हम भाई भैंस धोने गए थे, तभी मगरमच्छ ने भाई पर हमला कर दिया। मैं घायल हो गया था पर भाई को घर ले आया। उसके बाद मैं वहां से मैं अपने भाई को अस्पताल लेकर गया। मैं चौदह साल का था। PM मोदी ने कहा कि भाई उस घटना को याद करता है। फिर धीरज ने कहा, डर लगता है उसे, वो अब नदी के पास नहीं जाता। फिर PM मोदी ने कहा फिर PM मोदी ने कहा कि मगरमच्छ इतना बड़ा दिखा तो डर नहीं लगा। फिर धीरज ने कहा, उस समय मुझे केवल मेरा भाई दिख रहा था और कुछ नहीं। आपने अपने भाई को बचाया, ऐसा साहस और संयम दिखाया आपने और बुद्धि भी दिखाई। आप जैसे बालक ऐसी घटनाओं में जब अपने भीतर की सारी शक्ति को दिखाते हुए जिंदगी बिताते हैं तो प्रेरक बना जाते हैं। आगे क्या बनोगे?
इसी पे PM मोदी ने उनसे पूछा, आगे क्या बनोगे? फिर धीरज ने कहा, फौजी बनकर देश की सेवा करूंगा। आइए हम आपको बताते हैं कि धीरज कुमार ने और क्या-क्या कहा।
धीरज कुमार
कहाँ घर हुआ?
चमुखा।
माँ पिताजी का नाम बताओ।
पिताजी का नाम है श्री राजबली यादव।
और माँ का?
माँ का नाम है टुलू देवी टुलू देवी।
हाँ?
ऐसे ही तमाम खबरों के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर नहीं किया है तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।